नमस्कार, मेरा नाम अंकित गोयल और आप देख रहे हैं Thedrive hunt. और आज आपके लिए एक ऐसी गाड़ी लेके आ चुका हूँ जिसका सिडान मार्केट में इस टाइम पे बहुत ज़बरदस्त बोलबाला है। ये गाड़ी ओन करते हैं हमारे यश भाई। ये गाड़ी यश भाई की है। भाई कब ली थी ये गाड़ी आपने?
ये गाड़ी ली है ट्वेंटी फर्स्ट लाइक एक वीक पहले।
एक हफ्ते पहले। और गाड़ी पे आप देख सकते हैं अभी भी टेम्प्रेरी नंबर है, अभी गाड़ी का नंबर भी नहीं आया है। और जो भी यहाँ पे कंपनी की तरफ से जो एक डिलीवरी के टाइम पे जो ये स्टिकर वगैरह फूल वगैरह लगाए जाते हैं वो सब भी लगे हुए हैं। रेड कलर की गाड़ी है, पूरा वॉक अराउंड होने वाला है। सो स्टे ट्यून्ड, बने रहिएगा वीडियो में। अभी आप लोगों के सामने इसकी फ्रंट प्रोफाइल, और फ्रंट से यार बहुत ज़्यादा स्टनिंग है। इसमें जो इसके हेडलैम्प्स हैं ये वाइट कलर है और बहुत ही अपीलिंग प्रोफाइल है। इसमें फॉग लैम्प्स भी हैं, इसमें जो इंडिकेटर्स हैं, आई थिंक इंडिकेटर इसके हेडलाइट के साइड में है। तो ये वाला जो पार्ट है वो वाला इसका इंडिकेटर का है। और इसके अलावा यहाँ पे हमारे अपनी बैजिंग मिल जाती है नंबर प्लेट के लिए। और ये वाली अपनी ग्रिल है जो कि बहुत ज़्यादा सेक्सी है। मेरे को सबसे बेस्ट पार्ट इसमें ये लगा जो इसकी जो क्रोम प्लेट दी हुई है ये बहुत ज़्यादा अपीलिंग है। और ये वाली भाई कंपनी फिटेड थी या फिर ये जो एक्सेसरीज थी वो थी? ये पूरा कंपनी फिटेड है भाई, ये कोई एक्सेसरी का पार्ट नहीं है, पूरा कंपनी फिटेड है। साइड से अगर मैं इसकी प्रोफाइल दिखाऊँ आपको तो साइड से इसकी प्रोफाइल कुछ ऐसी है। यहाँ पर भी स्टिकर वगैरह भी सब लगे हुए हैं और साइड से रेड कलर में बहुत ज़बरदस्त लग रही है। तो इसका एक बार मैं आपको पूरा फ्रेम में लेके दिखा देता हूँ। इस गाड़ी की अगर मैं टायर प्रोफाइल की बात करूँ तो टायर प्रोफाइल है इसका 205 55 आर सिक्सटीन, सोलह इंच का टायर है और 205 बाई फिफ्टी फाइव। तो इसकी जो डिटेल्स है वो आप अदर वीडियोस में देख सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे भी कि 205 बटे पचपन का मतलब क्या है। बाकी 16 इंच का टायर है और अलॉयज़ है। इसके अलावा अगर मैं इसके हुक्स की बात करूँ तो यहाँ पे इन्होंने डायरेक्ट बोल्ट नहीं दिए हुए, यहाँ पे कुछ एल की टाइप का है, तो एल की से ओपन होते हैं। इसकी अलग से ही एक टूल आता है जो कि कंपनी ने ही प्रोवाइड करवाया है। तो ये भी एक चीज़ मार्केट से हटके है। और अगर मैं एक बार आपको साइड प्रोफाइल से दोबारा चेकआउट करवाऊँ तो साइड प्रोफाइल में आपको दिख रहे होंगे इसके हैंडल्स पे ये क्रोम पार्ट, ये वाला जो क्रोम पार्ट है ये अभी तक मेरे को दूसरी गाड़ी में नहीं दिखा। और ये लॉन्गेस्ट सिडैन है इंडिया की और सेफेस्ट कार है फाइव स्टार रेटिंग के साथ में। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है इस गाड़ी को परचेज़ करने का। इस वाले सेडान के अंदर अपने को तीन पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं। तीन पार्किंग सेंसर्स, एक की प्लेसिंग यहाँ पे है, एक की प्लेसिंग यहाँ पे मिलती है और तीसरे की प्लेसिंग यहाँ पे है। तो ये तीन पार्किंग सेंसर्स चार से बेटर काम करते हैं। उसके अलावा मैं आपको सामने से दिखा रहा था इसका जो मेरे को बेस्ट पार्ट लगा था, ये क्रोम वाली प्लेट। ये वाली प्लेट जैसे आगे है वैसे ही यहाँ पे इसको कनेक्टेड दिया गया है। तो ये चीज़ भी बड़ी ही अट्रैक्टिव है, आगे से भी और पीछे से भी। इसकी अगर मैं लाइट की बात करूँ तो लाइट पूरी की पूरी इसकी एलईडी है और मैं इसको आपको जला के दिखाता हूँ तो ऐसी कुछ है ये दिखने में। इसके इंडिकेटर्स यहाँ पे प्लेस्ड हैं और यहाँ पे जो पूरी ही कनेक्टेड इसकी लाइट दी गई है।
पूरा ही एलईडी सेटअप है जो कि एक अपने आप में बहुत ज़्यादा खूबसूरत एक व्यू दे रहा है। साथ ही अंदर भी इसके क्रोम की एक यहाँ पे प्लेटिंग दी गई है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें एक्सेसरी का पार्ट लगवाना पड़ेगा, क्योंकि ये पूरा एरिया पियानो ब्लैक है और ये वाला एरिया पूरा क्रोम में दिया गया है, तो ये वाली फिनिशिंग बड़ी प्यारी लग रही है। इसकी मैं बूट की बात कर रहा था, इसको बूट इसमें मिलता है 520 लीटर्स का, और इसको ओपन करने के लिए ये इसकी की है, इसकी फ्लिप की है। ऑल्दो इसका कुछ काम नहीं है, इसका वेट कम करने के लिए फ्लिप की बनाई गई है, तो वेट काफ़ी ज़्यादा कम है इसका। और इसके अलावा अगर मैं इसके बूट की बात करूँ तो सिर्फ ये बटन अगर मैं होल्ड करके रखता हूँ तो इसका बूट अपने आप ओपन हो जाता है, इसमें कोई आपको एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं। और मैं इसको अगर पास से दिखाऊँ बूट तो काफ़ी ज़्यादा डीप बूट है और इसमें आराम से काफ़ी सारा स्टफ़ आ सकता है, अपना लगेज वगैरह पूरी फैमिली के साथ अच्छे से कर सकते हैं। बूट लैंप वगैरह इसका यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे ये चीज़ अच्छी है क्योंकि आपको मैंने अपनी ग्रैंड विटारा में दिखाया था, उसमें साइड में बूट लैंप था, तो उसका जो इम्पैक्ट था वो इधर की साइड रहता है। अगर लगेज रखा हुआ है, बीच में हमने पार्टीशन कर दिया, तो उस चीज़ में क्या है कि उधर की साइड रोशनी जा नहीं पाती, लेकिन इसकी रोशनी जो है वो पूरे में फैलेगी, अंधेरा होते के साथ ही पूरी चीज़ आपको दिखाई देंगी अच्छे से। इसका बूट मैनुअली बंद करना पड़ेगा, लेकिन बंद करने से पहले यहाँ पे आपको दिखा दूँ मैं, तो यहाँ पे प्लास्टिक की पूरी पैडिंग लगाई हुई है और इसको पूरा कवर किया हुआ है, क्योंकि बहुत सारी सेडान्स में पिछली बार आपको होंडा सिटी में भी दिखाया था, यहाँ पे पैडिंग नहीं होती तो वो बड़ा अजीब सा लगता है कि इतनी प्रीमियम सेडान बनाई है और यहाँ पे पैडिंग वगैरह नहीं है, तो वो तार वगैरह ओपन से, लेकिन इसके अंदर सब कुछ दिया गया है तो वो भी बहुत अच्छा है। और इसके जो एक वेट है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा अगर मैं आपको राइट प्रोफाइल की बात करूँ तो राइट प्रोफाइल में भी ये सब चीज़ें आपको सेम मिलती हैं। 45 लीटर्स का इसका इसमें आपको फ्यूल कैपेसिटी मिलती है और साथ ही इसका शार्क फिन एंटीना ब्लैक कलर में, जो कि इसके लुक को और ज़्यादा बढ़ा रहा है। साथ ही इसके ये रिक्वेस्ट सेंसर के साथ में ये क्रोम वाली पट्टी। इसके अगर मैं साइड मिरर्स की बात करूं तो अगर मैं की से अनलॉक करता हूं तो साइड मिरर अनफोल्ड होते हैं, अगर मैं इसको अनलॉक करता हूं तो साइड मिरर्स के अनफोल्ड होते हैं। अगर मैं इसके गेट की बात करूं तो ये वाला इसका गेट बहुत ही ज़्यादा हैवी मेरे को फील हुआ और खोलने में बंद करने में, जैसे कि आप देख भी पा रहे हैं। और इसके अलावा इसके जो लॉक अनलॉक के लिए यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, गेट को खोलने के लिए यहाँ पे अगर लॉक यहाँ से कर देते हैं तो पूरी गाड़ी लॉक हो जाती है, यहाँ से लॉक अनलॉक करने पे पूरी गाड़ी अनलॉक हो जाती है। बाकी इसके अलावा दूसरे गेट्स पे कोई लॉक अनलॉक का ऑप्शन नहीं दिया गया, सारा का सारा मैनेज यहीं से है। ये वाला बटन है इसका पावर विंडो के लिए, लॉक अनलॉक करने के लिए चारों पावर विंडोज़ हैं जो कि वन टच अप और वन टच डाउन के साथ में आती है। और ये वाला जो फीचर है वो यहीं पे अवेलेबल है ड्राइवर साइड विंडो पे। ये वाली जो स्टिक है, ये वाली स्टिक अवेलेबल होती है जो साइड मिरर्स हैं उनको एडजस्ट करने के लिए। गेट की एंट्री कुछ इस तरह की है। सीट पे अभी भी जो कवर्स हैं वो चढ़े हुए हैं, इसमें हाइट एडजस्टमेंट और इसके साथ ही यहाँ पे मैनुअल सीट आगे पीछे और ऊपर नीचे, और ये वाला जो बैकरेस्ट है ये भी मैनुअल है सब। इसके अलावा अगर इसके अंदर चले हम तो बहुत ही खास फीचर जो लगा मेरे को, यहाँ पे इसका स्टार्टिंग बटन यहाँ पे आता है, इसको हम तीन बार प्रेस करना पड़ेगा, ओके। और ये वाला जो इसका विंडो है ये ऑटो अप ऑटो डाउन के साथ आता है, तो इसको अगर ऑटो अप कर दिया और यहाँ पे हाथ आ जाता है किसी का तो वो अपने आप ही इतना खोल देगा। दोबारा दिखाता हूँ, हाथ यहाँ पे आ गया मेरा और ये अपने आप ही यहाँ तक आ गया, इसको रोकने की ज़रूरत नहीं पड़ती, यहाँ पे आके अपने आप रुक जाता है। इसको बंद कर देते हैं। जो हेडलाइट का जो लेवलर है वो यहाँ पे है एडजस्टमेंट का, और इसका लेवलर यहाँ पे है, ये रहा। एसी वेंट कुछ इस तरह के हैं इसके। ये है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और ये है इसका स्टीयरिंग। काफ़ी ज़्यादा एक स्टर्डी स्टीयरिंग है, डी कट में आता है और वी डब्ल्यू की बैजिंग बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है यहाँ पे। इसके अलावा जितने भी ये बटन्स हैं और जितने भी ये सब हैं, ये सब सॉफ्ट टच में दिए गए हैं। यहाँ पे भी ये बटन्स हैं और ये क्रूज़ वगैरह के लिए और इसमें शायद लेफ़्ट साइड पे दिया गया है और बाकी जो लाइक एडजस्टमेंट के लिए वो यहाँ। बाकी अगर हम बात करें इसके इंटीरियर स्क्रीन की, तो ये सेवन इंचेस की स्क्रीन है जो कि कंपनी से ही कंपनी फिटेड है और इसमें अभी and sorry Apple CarPlay connected है जो कि हमें सारे Features इसके दिखा रही है एप्पल कारप्ले के। इसके अलावा इसके अगर मैं टच के रिस्पॉन्स की बात करूं तो आप देख सकते हैं इसका टच रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। और यहाँ पे इसकी गाड़ी की कुछ इन्फॉर्मेशंस हैं। एसी वेंट्स यहाँ पे दिए गए हैं, ऑटोमेटिक एसी के कंट्रोल्स यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पे इसके वायरलेस चार्जिंग दी गई है जिसमें कि यहाँ पे एक रबड़ की पैडिंग है। यहाँ पे आपको लाइक पता नहीं चल पा रहा होगा वीडियो में, लेकिन यहाँ पे अगर मैं हाथ में फील कर रहा हूँ तो ये सब रबड़ की सॉफ्ट पैडिंग है जिससे कि जो फ़ोन है वो एंटी स्लिप हो जाए यहाँ पे। साथ ही ये जो दो सॉकेट्स हैं यहाँ पे टाइप सी सॉकेट दिए गए हैं चार्जिंग के लिए, क्योंकि अभी भी जितने भी नए फ़ोन्स आ रहे हैं, आईफोन हो या फिर एंड्रॉयड भी, सभी टाइप सी पे ला रहे हैं। एम्बियंट लाइटिंग बहुत ज़्यादा सूट कर रही है। अगर आपको डिटेल में बताऊं तो ये वाली इसकी पूरी एम्बियंट लाइटिंग है जो कि यहाँ से वहाँ तक जा रही है और इधर की साइड भी अभी ऑन नहीं है। तो बाकी इसके ग्लव बॉक्स की बात करें तो काफ़ी डीप ग्लव बॉक्स है। ये वाला इसका डॉकेट है जो कि डॉकेट इसका पूरा गाड़ी के अंदर आ रखा है और इसमें कोई एसी या फिर कोई लाइट वगैरह नहीं मिलती। बाकी जो ये है इसका, ये सब मैनुअल है, मैनुअल एडजस्टमेंट्स के साथ आता है। यहाँ पे इसकी लाइट्स मिल जाती है जो कि एलईडी वाइट कलर की लाइट है, कंपनी में फिटेड है। ये इसका डमी डमी पार्ट है। यहाँ पे मिल जाता है आपको टिकट होल्डर और यहाँ पे मिल जाता है आपको एक वैनिटी मिरर। इसमें लाइटिंग्स वगैरह कोई प्रोवाइडेड नहीं है। बाकी ये वाला मैंने आपको बताया ये पूरा डमी पार्ट है तो इसमें कुछ भी नहीं है। और इसमें जो अपर वेरिएंट है उसमें सनरूफ भी आती है, तो ये सनरूफ के कंट्रोल्स होते हैं यहाँ पे। तो अभी इसमें सनरूफ नहीं है क्योंकि भाई की अपनी ही इच्छा थी कि सनरूफ उसको नहीं चाहिए।
यार ये
भाई सनरूफ क्यों नहीं चाहिए थी मेरे को पहले ये बताओ कि ये गाड़ी कितने की पड़ी आपको ऑन रोड?
ये ऑन रोड हम लोग को गाड़ी पड़ी है फोर्टीन ट्वेंटी की।
1420।
हाँ जी, तो ये इस है ये गाड़ी पंद्रह लाख छब्बीस हज़ार रुपये की, बट फोर्टीन ट्वेंटी की इसलिए पड़ी है क्योंकि हमें स्टोर की साइड से काफ़ी डिस्काउंट, कॉर्पोरेट डिस्काउंट वगैरह से मिलाकर चौदह लाख बीस हज़ार रुपये में गाड़ी पड़ी है।
और रही सनरूफ की बात, सनरूफ इसलिए भी पसंद नहीं क्योंकि हम रहते हरियाणा में हैं, यहाँ पे सनरूफ खोल के हम जाएंगे कहाँ पे।
बिल्कुल सही बात कही भाई ने कि गुड़गांव एक ऐसी सिटी है जो कि ट्रैफिक से लबालब रहती है, गर्मी इतनी ज़्यादा होती है कि आप बिना एसी के तो सर्दियों में भी नहीं रह सकते गाड़ी के अंदर, तो सनरूफ खोलेंगे ही कहाँ। एग्जैक्टली बिल्कुल प्रैक्टिकल बात कही। इसके अलावा लेके चलता हूँ आपको बैक में। बैक से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे ये आपको 12 वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है यहाँ पे, और इसके अलावा यहाँ पे दो कप होल्डर, और ये वाला जो है पियानो ब्लैक के साथ बहुत ही ज़्यादा अपीलिंग इसका लुक लग रहा है यहाँ पे। साथ ही ये वाला जो है पार्ट ये थोड़ा सा रफ लाइक हार्ड प्लास्टिक है, लेकिन ये जितना भी पार्ट है वो सारा पियानो ब्लैक में दिया गया है। ये भी पियानो ब्लैक में है। यहाँ पे इसकी जो ये दी गई है हज़ार लाइट्स है वो भी सब पियानो ब्लैक में ही फिनिशिंग दी गई है। और इसकी हज़ार लाइट्स आप देख सकते हैं, अगर मैं इसका हज़ार ऑन करता हूँ तो यहाँ पे भी ये इल्यूमिनेटेड है। इसके अंदर ट्रैक्शन कंट्रोल का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है जो कि टच है। अगर आपको ड्रिफ्ट वगैरह के लिए गाड़ी को प्रिपेयर करना है तो इसको ऑफ़ कर दो, और ऑन करने के बाद आपकी जो गाड़ी है वो ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन हो जाएगा। साथ ही इंजन ऑन ऑफ़ के लिए अगर आपकी जो गाड़ी है वो ट्रैफिक में फंसी हुई है तो इंजन अपना अपने आप ऑफ़ हो जाएगा यहाँ पे आने के बाद। तो इसको अभी ऑन कर देते हैं। तो इसके अलावा यश भाई ने बड़ा एक अच्छा फीचर दिखाया, तो भाई दिखाना दोबारा से। इसको ऑफ ऑफ कर देते हैं तो ऑफ करने के बाद में ये जो पूरा पैनल है ये एक ही लगता है।
कभी कभी
और अभी आपने देखा मुझसे गलती से मैंने इधर की साइड स्वाइप करा तो वो अपने आप ऑन हो गया। मैं आपको दोबारा करके दिखाता हूँ।
ऑफ एंटायर ब्लैक स्क्रीन और फिर
एक बार स्वाइप करते के साथ ही ये स्क्रीन ऑन हो जाती है। तो आपको अगर स्क्रीन ऑफ भी आपकी तो ये ये चीज़ नहीं है कि आपको कोई बटन वगैरह देखना है यहाँ पे, क्योंकि पूरा ही टच स्क्रीन का सिस्टम दिया गया है, कोई बटन नहीं है यहाँ पे। तो सिर्फ एक बार स्वाइप करना है और पूरी स्क्रीन ऑन। मैं चलता हूँ इसकी बैक प्रोफाइल पे। बैक प्रोफाइल पे जाने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे ये जितना भी पार्ट है ये पूरा लेदराइड है, पूरा लेदर का सॉफ्ट है, और ये वाला पार्ट जो है वो हार्ड प्लास्टिक है। ये ब्लैक प्लास्टिक है और ये बेज कलर की प्लास्टिक है। ये वाला जो लुक है ये मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा ऑसम है। आपके हिसाब से कैसा है कमेंट में करके ज़रूर बताना, और इसका जो लुक है ओवरऑल वो कैसा लगा आपको वो भी कमेंट करके ज़रूर बताना। इसकी चलते हैं अभी बैक प्रोफाइल में। बैक प्रोफाइल के लिए अपना सिस्टम को ओपन करते हैं इस तरह से गेट को, और यहाँ से इसका जो ये है यहाँ पे भी इसका बैक में बहुत ही खूबसूरत एक लेदर फिनिश दी हुई है। इसमें स्पीकर जो हैं, यहाँ पे स्पीकर है और यहाँ पे ट्विटर है, बोस के स्पीकर मिलते हैं इसके अंदर। और अगर मैं इसके लेग रूम की बात करूँ तो मेरी हाइट है फाइव सेवन, तो मेरे हिसाब से आगे की जो सीट थी वो एडजस्ट थी, और मेरे को जो लेग रूम मिल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा है मेरे हिसाब से। और अंडर थाई सपोर्ट भी पूरा मिल रहा है मेरे को, जो कि मोर देन इनफ है। साथ ही यहाँ पे मिलते हैं इसके एसी वेंट्स, और ये भी बहुत ज़्यादा एक अपीलिंग लुक के साथ आ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा एक लग्जरी लुक है। यहाँ पे भी दो टाइप सी पोर्ट मिलते हैं और ये सब प्लास्टिक है। यहाँ पे जो हम्प है वो बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं है, तो अगर तीसरा बंदा भी बैठता है यहाँ पे तो उसको प्रॉब्लम नहीं होगी लंबे सफ़र पे।
तो ये बड़ी अच्छी चीज़ की है। और ऐसा है कुछ इसका पीछे की सीट का व्यू, जिसमें कि आपको एक आर्मरेस्ट भी मिलता है। आर्मरेस्ट बहुत अच्छे एक क्वालिटी के साथ में है, दो कप होल्डर हैं इसके अंदर। और अगर तीसरा बंदा बीच में बैठता है तो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है। तीन बंदों के लिए इसमें आ, सीट बेल्ट हैं, तीन बंदों के लिए ही इसमें हेडरेस्ट दिए गए हैं जो कि एडजस्टेबल हैं अपनी हाइट के हिसाब से। तो अगर इसमें कोई ज़्यादा हाइट का बंदा बैठता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही इसमें ऊपर की साइड यहाँ पे लाइटिंग्स दी गई है, तो लाइटिंग्स ऑन ऑफ़ के बटन यहीं पे हैं, तो ऑन ऑफ़ तो इसको यहाँ से भी कर सकते हैं। बाकी हमने आगे से ऑलरेडी इसको ऑन किया हुआ है क्योंकि अभी शूट करते हुए थोड़ी सी लाइटिंग्स की कमी हो गई थी बाहर, तो इस वजह से हम लोगों को ऑन करना पड़ा। और अगर मैं अपने हेडरूम की बात करूँ तो मैं बिल्कुल रिलैक्सिंग पोजीशन में बैठा हूँ और मेरा जो हेडरूम मेरे को मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन लाइक मोर देन इनफ है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मेरा सर टकरा रहा हो या फिर कोई सिक्स फीट का बंदा भी बैठेगा यहाँ पे, तो थोड़ा एडजस्ट हो गया कि आपने आपको आगे करके तो वो भी बहुत कंफर्टेबली बैठेगा। अगर मैं पूरा पीछे होके अपनी बैक को पूरा इसमें सटा के बैठता हूँ तो यहाँ पे मेरे को हेडरूम काफ़ी मिल रहा है, ऐसी कोई कमी नहीं है। इसके अलावा आगे भी इसके जो हेडरेस्ट हैं वो भी एडजस्टेबल मिलते हैं दोनों साइड। और ये जो है यहाँ पे इसका लाइक कोट होल्ड का होल्डर मिलता है और यहाँ पे भी एक कोट का होल्डर मिल जाता है। ऐसा था कुछ इसका वॉक अराउंड 360 व्यू बाहर से और अंदर से पूरी डिटेल्स दिखाई इसकी। कोई और भी इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो इस वीडियो पे। बाकी हमारे Instagram handle पे भी आ सकते हो Thedrive hunt पे। और इस गाड़ी पे वेटिंग इतनी ज़्यादा है कि इस पर लाइक तीन तीन महीने की वेटिंग है। कितनी है भाई एग्जैक्ट?
एटलीस्ट थ्री मंथ्स की वेटिंग है गुड़गांव में, जहाँ तक मुझे पता है।
तीन महीने की गुड़गांव में, और हम लोग मेरठ से हैं तो मेरठ में मिनिमम छः महीने की वेटिंग चल रही है इस गाड़ी पे। और भाई को कितने की पड़ी, कितने दिन में मिल गई?
मुझे फिफ्टीन डेज़।
फिफ्टीन डेज़ में। तो अगर आपको जानना है कि किस तरह से मिली, क्या ट्रिक्स हैं इतनी जल्दी गाड़ी लेने की और जो डिस्काउंट वगैरह है वो कैसे मिला, तो हमारे इंस्टाग्राम पे ज़रूर रीच आउट करना। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए इस गाड़ी की कोई और इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड हो don't forget to comment down below और सब्सक्राइब वगैरह कर दो यार। Thank you so much for watching, bye bye, take care, जय हिंद।